राजिस्थान के कोटा जिले के एक सरकारी स्कूल में धर्मान्तरन और लग जिहाद की साजिशों का खुलासा होने के बाद दो सिक्षक सस्पेंट कर दिये गए हैं यह स्कूल सांगोध कस्बे के पास इस्तित खजूरी राज किये उच्च माध्यमिक विद्याले है स्कूल के एक हिंदू शात्रा के इस्थानांतरर पत्र में इसलाम लिखे जाने और शात्राओं से जबरन नमाज पढ़वाए जाने का मामला सामने आया है 21 फरवरी 2024 को सर्व हिंदू समाज के एक प्रतिनिधी मंडल ने मुलाकात करने पर यह मामला उनके संख्यान में आया संग्ठन ने सरकारी स्कूल में इसलामिक जिहादी गतिविधियां चलने का आरोप लगाया है बताया जा रहा है कि प्रतिवंधित कर्टरपन्थी इसलामी संग्ठन के इशारे पर लगजिहाद और धर्मांतरण की यह साजिश चला रहे थे फिलाल इस बुलेटीन में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे है एमवी नेटवर्क